दोस्तों, बारी Home Gardening में आपका स्वागत है। आज हम इस video में बात करेंगे जो घर में जो आपके वेस्टेज हैं, जो आपके जितने भी घर में यूज होते हैं किचन में और किचन के वेस्ट होते हैं, उससे आप खाद कैसे बना सकते हैं। और उससे जो बने हुए जो खाद होते हैं वो इतने ताकतवर होते हैं, उसको गोल्ड डायमंड बोला जाता है। अगर किसी भी पौधे में डाल दिए तो उसमें जान आ जाएगा। तो अब बनाना बहुत आसान है। जो घर में जो वेस्टेज है, कचरा है, केवल हड्डी को छोड़ करके, मांस मच्छी के हड्डी को छोड़ करके, बाकी जितने हैं अंडे के छिलके, फल फ्रूट्स जितने कुछ हैं, सब कुछ एक बाल्टी में आप इकट्ठा करना है। बाल्टी में इकट्ठा करने के बाद जब पूरी बाल्टी आपकी भर जाती है तो थोड़े से उसके अंदर दही या किसी भी माट छच्छा छाछ या कुछ भी डाल करके आप उस पर मिट्टी की परत आप उस पर से डाल के, देखिए मैंने राख वगैरह जो भी होता है वो भी मैं जला करके वो भी इसमें डाल देता हूँ, तो उससे आप कर सकते हैं, जिससे आपकी पौधे देखिए कितने ताकतवर पौधे होंगे, जिसके अंदर में आप देखेंगे कि ये सब किसी भी पौधे में जान ला देता है ये, ये खाद। तो कभी भी आपको बाहर से आपको खाद परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। बाहर से आजकल खाद सही नहीं आ रहे हैं, तो अपने kitchen west को आप तैयार करके आसानी से आप खाद बना सकते हैं। और वही खाद आप अपने पौधों में, गमले में, उसको आप गमले की मिट्टी को बराबर चेंज करते रहिए और उसके अंदर आप यही खाद आप डालिए। आप देखेंगे कि आपके पौधों में जान आ जाएगा और जान आने के साथ साथ आपकी फ्रूटिंग और जितनी है सारा कुछ बहुत बढ़िया हो जाएगा इसके अंदर में। और खाद आपको लाने की ज़रूरत नहीं है, घर में ही आप आपको खाद आप बना रहे हैं, तो बहुत बेस्ट प्रोसेस है इसके अंदर में। आप, आप देखिए पौधों का, अब देखो इसके अंदर देखिए क्या है। और इसमें देखिए सारा कुछ हमने इकट्ठा करते हैं बाल्टी में। बाल्टी में इकट्ठा करने के बाद आपको उसको थोड़ी सी मिट्टी से बेस बना करके उसमें सारे इकट्ठे कर, कर, करिए और उस बाल्टी को आप बंद कर दीजिए। अब बाल्टी दो से तीन महीने के अंदर में आपका एक खाद ज़बरदस्त गोल्ड डायमंड fertilizer बनकर तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों अगर video में नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you very much.